नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका ncert dhamaka 98 पर। और आज की इस वीडियो में हम अध्ययन करने जा रहे हैं कक्षा 6 संस्कृत के द्वितीय पाठ, जिसका नाम है Shabdparichaya सेकंड। और अगर आप इस पूरी वीडियो में अंत तक बने रहे तो हमारी 100% गारंटी है कि आपको अपने पूरे जीवन में कभी भी इस चैप्टर की रिवीजन की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। तो बेसिकली इस चैप्टर में हम बात करेंगे अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के बारे में। ये वे शब्द होते हैं जिनके अंत में क्या आता है, आ आता है। जैसे कि उदाहरण देखें तो गायिका, तो क्या आया हमारा अंत में, आ आया, बड़ा आ की मात्रा आई। इसी तरह से अगर हम इसका संधि विच्छेद करेंगे तो आधा गा बनेगा हमारा, बड़ा आ बनेगा हमारा, या बनेगा, ई बनेगा, का बनेगा, प्लस आ बनेगा। ठीक है, तो हमारा ये क्या हो गया, अकारांत स्त्रीलिंग शब्द हमारा यहाँ पर हो गया। और बेसिकली स्त्रीलिंग शब्द वो होते हैं जिनसे स्त्री जाति का बोध होता है, जैसे कि वीणा, महिला, नौका। और डिटेल में हम इस चैप्टर में बात करेंगे। तो सबसे पहले हमारे सामने प्रस्तुत है ये झूला। तो यहाँ पर हमसे बोला गया है एषा कहा। एषा, एषा का मतलब होता है यह। क्या मतलब होता है यह, और का मतलब क्या। तो हमारा बनेगा एषा का यह क्या है। और अगर हम इसको इंग्लिश में देखें तो क्या बनेगा, what is this, क्योंकि यह को बोलते हैं हम दिस, और क्या है हमारा व्हाट, और है क्या है इज, तो what is this. इसके बाद एषा, एषा अर्थात यह, दोला, दोला का मतलब होता है हमारे यहाँ पर झूला, तो यह झूला है, इंग्लिश में this is swing. दोला अर्थात दोला मतलब झूला। कुत्र, कुत्र का मतलब होता है हमारे यहाँ पर कहाँ, अस्ति है, झूला कहाँ है, तो वेयर is the swing. दोला, दोला का मतलब है झूला। उपवने, उपवने का मतलब होता है हमारे यहाँ पर बगीचे में, तो उपवने मतलब बगीचे में। अस्ति, अस्ति का मतलब होता है हमारे यहाँ पर है, तो झूला बगीचे में है। इंग्लिश में the swing is in the garden. अब देखेंगे द्वितीय को।
इसमें हमसे बोला जा रहा है सा का। सा का मतलब होता है हमारे यहाँ पर वह। सा का क्या मतलब होता है? वह। और का, का मतलब क्या। सा का, वह क्या है। तो यहाँ पे इंग्लिश में देखेंगे तो क्या बनेगा? व्हाट इज दिस। इसके बाद सा, सा मतलब वह। घटिका, घटिका का मतलब होता है हमारे यहाँ पर घड़ी। तो क्या बनेगा हमारे यहाँ पर? वह घड़ी है। और इंग्लिश में दैट इज अ क्लॉक। आगे घटिका, घटिका अर्थात क्या होता है? घड़ी। किम, किम का मतलब होता है हमारे यहाँ पर क्या। किम का मतलब क्या। सूचयति अर्थात सूचयति मतलब होता है बताती है। क्या यह, यह क्या बताती है? तो घड़ी क्या बताती है? इंग्लिश में what does the watch tell. घटिका अर्थात घड़ी। समयम, समयम का मतलब होता है हमारा समय, टाइम। सूचयति बताती है, तो घड़ी समय बताती है। The clock tell the time. आगे एते के, एते का मतलब होता है ये, और ये मतलब हमारे यहाँ पे हो गया जो एते होता है वो द्विवचन के लिए प्रयोग किया जाता है, दो लोगों के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आप देख पा रहे होंगे ये जो है दो ही तो हैं, तो एते अर्थात यह दो, या फिर हम सीधे लिख सकते हैं ये, या तो हम ये लिख देंगे या लिख देंगे यह दो, ठीक है। के, के अर्थात क्या, ये क्या है, व्हाट इज दिस. किम, किम का मतलब होता है क्या। एते ये दो या फिर ये कोकिले कोयल हैं, क्या ये कोयल हैं? इज दिस अ कोयल। ना, ना अर्थात नहीं। एते, एते अर्थात ये बोल सकते हैं या फिर यहाँ प्रयोग किया गया है यह दो, कोई भी आप यूज कर सकते हैं। एते का मतलब होता है द्विवचन के लिए। तो यह दो चटके, चटके का मतलब होता है गौरैया, नहीं यह दो गौरैया हैं। चटके अर्थात गौरैया। किम, किम का मतलब होता है क्या। कुरुत करते हैं, गौरैया क्या करते हैं। एते अर्थात ये या फिर यह दोनों। विहरतः, विहरता का मतलब होता है विहार करते हैं। विहार मतलब अलग-अलग जगह पे जाना, घूमना, तो वही क्या होता है हमारा विहार करना होता है। तो ये विहार करते हैं या फिर विहार कर रहे हैं।
आगे देखेंगे, आगे है हमारे यहाँ पर ते के। तो ते का मतलब होता है वे, ते का मतलब होता है वे, परंतु ये भी द्विवचन के लिए प्रयोग किया जाता है। या तो हम बोलेंगे वे या वह दो, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, कार्य है। तो यहाँ पे हम देखते हैं ते अर्थात वे, के, के अर्थात कौन, तो वे कौन हैं, हु आर दे। ते, ते अर्थात वे। चालिके, चालिके का मतलब होता है महिला चालक, फीमेल ड्राइवर। सतह, सतह मतलब हैं, तो वे महिला चालक हैं, she is a female driver. आप देख पा रहे होंगे इसमें, अगर आप गौर से देखेंगे तो ते, ते अर्थात वे, किम अर्थात क्या, कुरुतः करती हैं, वे क्या करती हैं, इंग्लिश में व्हाट डू दे डू. आगे ते, ते अर्थात वे, वाहन, वाहन का मतलब होता है गाड़ी, चालयतः चलाती हैं, वे गाड़ी चलाती हैं, शी ड्राइव्स अ कार। आगे, आगे है हमारा एतः कहा। एतः का मतलब होता है हमारे यहाँ पर ये, एतः का मतलब ये, और ये का मतलब होता है जब दो से ज़्यादा चीज़ें हो जाएं, बहुवचन में आ जाएं, तो यहाँ पर एतः का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ हम ये बोल सकते हैं यह सब, या तो हम बोलेंगे यह सब, या फिर हम सीधे बोल सकते हैं ये, ठीक है। तो एतः अर्थात ये, कहा अर्थात क्या है, ये क्या है, व्हाट इज दिस. एता अर्थात ये, स्थालिकः, स्थालिकः को बोलते हैं थालियाँ, तो ये थालियाँ हैं या फिर यह सब थालियाँ हैं, दीज आर प्लेट्स. किम, किम अर्थात होता है हमारे यहाँ पर क्या, एतः अर्थात ये, गोलाकारः गोल आकार की हैं, क्या ये गोल आकार की हैं, आर दे राउंड शेप्ड. आगे आम्र, देखिए आम्र का मतलब होता है हाँ और ना का मतलब होता है नहीं, तो आम्र बोला गया है तो क्या मतलब हो गया, हाँ। एतः अर्थात ये, गोलाकारः, गोलाकार का मतलब गोल आकार की, एव, एव का मतलब होता है ही, याद रखना है एव का मतलब ही होता है, तो ये गोल आकार की, एव मतलब ही है, तो yes it is round in shape.
इसके बाद आगे हमारा तहा कहा। तहा का मतलब होता है वे सब। क्या होता है? वे सब, यानी बहुवचन सीधे सीधे डिनोट हो रहा है। तो तहा वे सब कहा क्या है, वे सब क्या हैं, व्हाट आर दे ऑल. तहा अर्थात वे सब, अजहा, अजहा का मतलब होता है बकरियां, तो वे सब बकरियां हैं, दे आर ऑल गॉड्स। तहा वे सब, किम, किम का मतलब होता है क्या, कुर्वन्ति करती हैं, वे सब क्या करती हैं, what do they all do. आगे तहा चरंती, तहा मतलब वे सब, चरंती अर्थात चरती हैं, दे और ग्रेज। तो इसी के साथ हमारा ये पूरा टॉपिक कंप्लीट होता है। कोई भी आपको समस्या है कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं। बाकी सेपरेट प्लेलिस्ट में हम स्टार्टिंग से आपको संस्कृत पढ़ना भी सिखा रहे हैं। अगर आपको बिल्कुल संस्कृत पढ़नी नहीं आती और आप चाहते हैं संस्कृत पढ़ना और लिखना सीख जाएं तो उस प्लेलिस्ट में विजिट करके आप सीख सकते हैं। बाकी क्लास फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक के ऑल सब्जेक्ट आपको कराए जाते हैं। तो आपसे जो छोटे हों और जो आपसे बड़े हों आप उनको इस चैनल के बारे में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना भी ना भूलें।